दिवाली से पहले कर लें ये सात काम, माँ लक्ष्मी की बरसेगी कृपा। नंबर एक, घर की साफ सफाई। दिवाली आने से कुछ दिन पहले ही घर की साफ सफाई शुरू कर दें और घर के एक एक कोने को अच्छे से साफ करें। घर में कहीं भी कोई चीज़ बिखरी और फैली हुई ना हो। मान्यता है कि जिस घर में ज़्यादा गंदगी होती है, ऐसे घर में माँ लक्ष्मी नहीं आती है। नंबर दो, टूटी और बेकार चीज़ों को घर से बाहर निकालें। दिवाली से पहले घर के किसी भी कोने में कूड़ा कबाड़ ना रखें। दिवाली से पहले घर के किसी भी कोने में कूड़ा कबाड़ ना रखें। अगर आपके घर में कोई भी टूटी फूटी और ज़्यादा पुरानी चीज़ें मौजूद हों तो उसे दिवाली से पहले घर से बाहर निकाल दें। नंबर तीन, मंदिर की साफ सफाई। दिवाली से पहले घर के मंदिर की साफ सफाई ना भूलें। क्लीनिंग के बाद घर में गंगा जल छिड़कें। वास्तु के अनुसार दिवाली में पूजा घर की लाल, हरे, गुलाबी, पीले और नारंगी रंगों से सजावट करनी चाहिए और दिवाली के दिन मां लक्ष्मी के पद चिन्ह और स्वास्तिक का निशान जरूर बनाएं। नंबर चार, टूटी मूर्तियों को बाहर निकाल दें। वास्तु के अनुसार टूटी मूर्तियों की पूजा नहीं करनी चाहिए। ऐसा करना अशुभ माना जाता है। इसलिए दिवाली पूजन से पहले टूटी मूर्तियों को विसर्जित कर दें या किसी पेड़ के नीचे रख दें। नंबर पाँच, बंद घड़ियों को फेंक दें। घर में अगर कोई पुरानी और बंद घड़ी पड़ी हो तो उसे दिवाली से पहले ज़रूर हटा दें। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में रखी खराब या बंद घड़ी परिवार के सदस्यों की तरक्की राह में बाधाएं लाती है। नंबर छः, खिड़की दरवाजे की क्लीनिंग। दिवाली से पहले घर के मेन गेट और खिड़की दरवाज़ों की अच्छे से सफाई कर लें। साथ ही खिड़की दरवाजे से अगर आवाज़ आए तो उसकी मरम्मत ज़रूर करा लें। नंबर सात, टूटा बेड बाहर कर दें। वास्तु के अनुसार घर में टूटे हुए बेड का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इससे मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम आती है और मन चिंतित रहता है। इसलिए दिवाली से पहले घर में टूटे हुए पलंग को बाहर निकाल दें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।